दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप कैसे connect करेंगे अपने Fast Tech Reflex 3.0 को अपने Fast Tech Reflex एप से तो ये वीडियो आपके काफी आदा helpful हो सकती है आज हम लोग इसी के बारे में बात करने वाले हैं और आपको मैं बताने वाला हूँ कि आपको एप में क्या क्या फीचर देखने को मिल जाते हैं तो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब आपका स्वागत एक बार फिर से एक नहीं कमाल धमाल वीडियो में मेरा मसलब आप देख रहे हैं इंडी जन्विंटेक यूट्यूब चै तो यसी कुछ लाइट दिल रही है इसके हार्ट रेट सेंसर की तो प्ले स्टोर से आपको जो है आप डाउनलोड करना है यह फास्टेक रिफ्लेक्स वर्ल डाउनलोड कर लेना है तो इंस्टाल के बटन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहां आपको नजर आ रहोगा कि यह है get pairing and start tracking तो यह सारे option आपको यहां पर देखने को मिलेंगे band faces आपको अलग-अलग मिल रहे हैं यहां पर my fitness for a quick look at your activity matrix pick play repeat with the 10 sports mode तो यह सारी चीज़े आपको यहां पर देखने को मिलेगी अब यह download हो जाए उसके बाद मैं आपको आगे दिखाता हूँ कि कैसे connect होगा आपका यह app तो अब जो है हमारा app वो install हो चुका है तो open यहां से मैं कर लेता हूँ तो यहां से चलिए sign up करने के लिए बोल रहा है तो sign up के लिए I accept अब यहां पर mobile number आपको डालना होगा आपका जो भी mobile number हो आप डाल सकते हैं यह start pairing का आपके सामने option आ रहा है तो यहां से मैं start pairing पे ट्लिक कर देता हूँ allow only while continue connecting to यह देखिए आपका पेर यह हो गया है तो device you may also need pin तो पिन देखिए नाइन ट्रीबल थ्री 7 6 तो यहां पर पिन मांग रहा है अब पिन जैसे ही आप एंटर करेंगे यह आपका पेर सक्सेस्फुली यानि सक्सेस्फुली पेर हो जाएगा और checking if these make sure your band is close to your phone and is charged above 30% तो यह जो है बोल रहा है कि 30% आपका band charge हो तभी यह connect होगा do not close the app while updates is in progress तो update now पे आपको देखिए यहां पे option मिल रहा है तो जो थोड़े बहुत आपको update मिले होंगे वो आपको यहां पे देखने को मिल जाएंगे तो let it be updated तब आपका update के बाद ही यह आपका चलेगा तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि update कर लेना है और आपको band को close नहीं करना है hold on do not close the app यहां पे आप नज़र डालिए यह connected का symbol बना हुआ है आपके band के उपर तो चलिए यहां पे आप देख रहे हैं नाम लिखना है तो मैं अपना नाम डाल देता हूँ अतुल mail update of bird डालनी है तो आप जो है कुछ भी डाल सकते हैं आपे 2000 चलिए तो 168 62 और अब आपका देखिए sleep goal भी पूँच रहा है आप कितनी देर सोते हैं चलिए 7 hours continue 30 minute set up multi sports goal 30 minute का 8000 step है step goal हो गया तो यहां से आपको आगे करना इसको अब देखिए आपका जो है यह connected हो चुका है यहां पर आपको option मिलते है हट रेट का कि आपका हट रेट क्या है डे वीकली मंतली तो यह सारी चीज़ें आपको आपके यहां पर मुझे नजर आ रहे हैं इतने सारे आपको बैंड फेसे देखने को मिल रहे हैं उसी के साथ step goal भी आप यहां पर change कर पाएंगे जो कि आपको पहले मिला था sleep goal आप change कर पाएंगे multi sport goal भी change कर पाएंगे fine phone का option यहां पर मिलता है तो जिसको अगर आप turn on कर देंगे तो आप अपने phone को find कर सकते हैं for example अब देखिए यहां से मैं इस पर जाता हूं setting में तो heart rate हो गया sport mode sleep mode breathe music तो fine phone जैसे ही मैं click करता हूं यहां पर देखिए एक notification मेरे पास आया तो यह देखिए stop ठीक है अगर मैं camera की बात करूं तो camera आप देखिए कैसे control होगा मैं camera पर click करता हूं so just a minute तो यहां पर देखिए camera हो गया अगर allow access यहां से आप दे देंगे तो आपका camera जो है यह access कर लेगा अब music दिखा दो मैं आपको rate music देखिए तो music पर चलिए मैं चलता हूं तो यहां पर आप देखिए music play और pause कर सकते हैं तो यहां पर नज़र डाली है उसके बाद आपका dnd मिलता है यानि आपको जो है dnd set कर देंगे तो आपको do not disturb mode activate हो जाता है alarm है उसके बाद आपका alarm है lift to view अगर आप इसको turn on करना चाहते हैं turn on किये रहते हैं कि आपका जब यह ऐसे lift करेंगे आपका band lift to view turn on तो यहां पर देखिए आप आपका turn on हो गया तो यहां से आप turn on इसको कर सकते हैं उसके बाद set entry alert है on to HR है यहां पर देखिए reminder every five minute heart rate monitor आपको on to कर सकते हैं unfair कर सकते हैं update band यहां से कर सकते हैं और रिपोर्ट कर सकते हैं उसको error से और about reflects यहने इसके बारे में आपका दिया गया है तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही अगर आप वीडियो पसंदा है तो प्लेश चाहिए को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक करना बिल्सक्राइब बुलेगा मिलता अगले वीडियो में तब तक के लिए जया हिन वन देमात